Hello and welcome to Quant Study. This is Sheikh ARSHIE और आज हम जनरल इंग्लिश के लेक्चर फोर का पार्ट वन कवर करेंगे। The topic will be narration from the syllabus of JKSSB FINANCE ACCOUNTS ASSISTANT. अगर आपने अभी तक quant study चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको टाइमली नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं। तो प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे थे, ये उन क्वेश्चंस के आंसर है, आप इनको अपने आंसर्स के साथ मैच कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नरेशन। जैसा कि हम सब जानते हैं नरेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहता है एग्ज़ाम के प्रोस्पेक्टिव से भी, तो इसलिए मैंने नरेशन टॉपिक को कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। ये पहला पार्ट है, आगे भी और दो या तीन पार्ट आएंगे, तो आप सारे पार्ट कंप्लीट कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले व्हाट इज़ नरेशन। नरेशन होता क्या है? Narration it is the art of reporting the words of a speaker. जब कोई स्पीकर कुछ बोलता है और हम उसके वर्ड्स को रिपीट करें, रिपोर्ट करें, हम उसको नरेशन बोलते हैं। फाइन। तो दो तरीके होते हैं, जो स्पीकर ने कहा है उसके वर्ड्स को रिपोर्ट करने के दो तरीके होते हैं, या तो डायरेक्ट स्पीच या इनडायरेक्ट स्पीच। अब डायरेक्ट स्पीच क्या होता है और इनडायरेक्ट स्पीच क्या होता है, हम वो देखते हैं। डायरेक्ट स्पीच में the actual words of the speaker are put into quotes. देखो क्या होता है जब स्पीकर ने कोई बात बोली, स्पीकर किसको बोलते हैं, जो कोई बात बोलता है, राइट। तो स्पीकर ने कोई बात बोली, जब हम उसकी बात को एज इट इज़ बोले, यानी जैसे उसने कही है बिल्कुल वैसे ही कहे, हम उसको डायरेक्ट स्पीच कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा हुआ है Lubna said I am very busy now. देखो लुबना ने कहा कि मैं बहुत बिज़ी हूँ, ठीक है, मैंने एक्चुअल उसके वर्ड्स यूज़ किए, उसने कहा था कि मैं बहुत बिज़ी हूँ, ठीक है। और हम इसमें क्या करते हैं, जो उसने कहा होता है उनको हम उस बात को डबल कोट्स में रखते हैं। ओके, जब भी आप डबल कोट्स में रखी हुई बात देखो तो समझ जाओ कि जो भी स्पीकर है उसने ये बिल्कुल ऐसे ही कहा है, ठीक है। और अब यहाँ पे आपको समझने की ज़रूरत है, इस वाले एग्जाम्पल में Lubna is known as a reporter. Okay, Lubna यहाँ पे जिसकी बात, जो बात कर रहा है that is known as the reporter. Said, said is the reporting verb, और फिर बाकी जो बचता है in the inverted commas that is known as the reported speech. Okay, ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। जो बात कर रहा होता है that is known as the reporter, उसके साथ जो वर्ब लगा हुआ होता है that is known as the reporting verb, और जो बाकी इन्वर्टेड कॉमास में पार्ट होता है उसको हम रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। तो अब डायरेक्ट स्पीच क्या है? डायरेक्ट स्पीच में एक्चुअल वर्ड स्पीकर के रिपीट होता है और उनको इन्वर्टेड कॉमास में पुट किया जाता है। फाइन, आगे बढ़ते हैं। फिर इनडायरेक्ट क्या होता है?
इनडायरेक्ट में एक्चुअल वर्ड्स, मतलब स्पीकर ने जो एक्चुअल वर्ड्स कहते हैं हम वो नहीं कहते, हम उनको ट्रांसफॉर्म कहते हैं और एक सिंपल मैनर में लिखते या बोलते हैं। फाइन। मतलब कि इसमें सबसे पहले इन्वर्टेड कॉमास हटा दिए जाते हैं, क्योंकि देखो यहाँ पे लुबना ने कहा था मैं बहुत बिज़ी हूँ, this is the direct form. Lubna ने कहा वो बहुत बिज़ी है, so this is the indirect form. Lubna said that she was very busy then. देखो मीनिंग सेम निकलता है। जब मैंने वैसे कहा कि लुबना ने कहा मैं बहुत बिज़ी हूँ, मीन्स वो बिज़ी है। अब अगर मैं ऐसे कहूँ लुबना ने कहा कि वो बहुत बिज़ी थी, मीनिंग सेम निकलता है, बस फ़र्क इतनी है पहले वाले डायरेक्ट फॉर्म में या जिसको हम एक्टिव फॉर्म भी कहते हैं, मैंने एक्चुअल वर्ड्स लुबना के यूज़ किए थे। इस वाले में मैंने उसके एक्चुअल वर्ड्स यूज़ नहीं किए, मैंने उनको ट्रांसफॉर्म किया, but meaning remains the same. ऐसा नहीं है कि मीनिंग चेंज हो गया। फाइन, आगे चलते हैं। तो हमारे पास पांच बेसिक चीज़ें होती है जो हमें कन्वर्ट करनी पड़ती है, ठीक है। जब हम डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो पांच बेसिक चीज़ें होती है जो हमें कन्वर्ट करनी होती है। सबसे पहले हमें रिपोर्टिंग वर्ब कन्वर्ट करना होता है according to the reported speech. Reported speech कैसी, अगर रिपोर्टेड स्पीच में सीधे कोई स्टेटमेंट है, बात हो रही है, तो हम से को फॉर एग्जांपल सेड में, सेड टू को टोल्ड में, अगर रिपोर्टेड स्पीच में क्वेश्चन है तो हम आस्क्ड में चेंज करते हैं, ठीक है। रिपोर्टेड स्पीच के अकॉर्डिंग हम रिपोर्टेड वर्ब को चेंज करते हैं, ठीक है। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास हटा दिए जाते हैं, क्योंकि रिपोर्टेड वर्ब के बाद स्टार्ट होते हैं इन्वर्टेड कॉमास। तो जब हमें इनडायरेक्ट स्पीच में उसको चेंज करना है, हम क्या करते हैं, हम इन्वर्टेड कॉमास हटाते हैं। इन्वर्टेड कॉमास हटाने के बाद हम वहाँ पे एक कंजक्शन लगाते हैं, ज़्यादातर हम दैट लगाते हैं, फाइन। तो कभी-कभी कोई और कंजक्शन भी लगा सकता है, ज़्यादातर दैट लगाते हैं, ओके। अब इसने इसलिए यहाँ पे अप्रोप्रिएट कंजक्शन लिखा है कि सेंटेंस के अकॉर्डिंग हम कंजक्शन लगाते हैं। उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच में प्रोनाउन होगा, फाइन। अगर उसमें प्रोनाउन है तो उसको अकॉर्डिंगली चेंज करता है। हम आगे चल के पढ़ेंगे रूल्स के प्रोनाउंस कैसे चेंज होता है। तो फिलहाल आप याद रखो, सबसे पहले हम रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करते हैं, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास हटा के एक प्रॉपर कंजक्शन लगा देते हैं, और उसके बाद हम प्रोनाउन को चेंज करते हैं। रिपोर्टिंग स्पीच में जो प्रोनाउन होगा उसको चेंज करते हैं, और उसके बाद डायरेक्ट स्पीच में जितने भी वर्ब्स एडवर्ब्स होंगे लास्ट में हम उनको चेंज करते हैं। ये पांच चीज़ें, ये चार पांच चीज़ें हमें ध्यान में रखनी होती है जब हम डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करें, फाइन। सो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, Rajiv said to me, active. अब यहाँ पे एक्टिव पैसिव में आप कंफ्यूज नहीं होना, active is direct and passive is indirect.
Rajiv said to me I shall go to the picture today. यहाँ पे हमेशा एक चीज़ याद रखना, जब भी आप देखो लिखा हुआ है सेड टू, ये हमेशा चेंज होगा टोल्ड में। सेड टू हमेशा चेंज होगा टोल्ड में। जहाँ भी आप देखो सेड टू है उसको टोल्ड में चेंज करो, जब भी आप उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हो। Fine, so said to change हुआ टोल्ड में, ठीक है। Rajiv said to me I shall go to the picture today. Rajiv told me, उसके बाद रिमूव हुए इन्वर्टेड कॉमास, फाइन, और उनकी जगह लग गया that. Rajiv told me that, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ था आई, ओके, आई लिखा हुआ था, आई चेंज हुआ ही में, क्योंकि बात किसकी हो रही है, राजीव की हो रही है। ही शैल चेंज हुआ वुड में, he shall sorry he would go to the picture today change हुआ दैट डे में। आगे चलो कि मैं आपको ये रूल्स पढ़ाऊँगी कि कैसे चेंज होता है, पर फिलहाल मैं आपको दिखा रही थी कि सबसे पहले चेंज होता है रिपोर्टेड वर्ब ये, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा चेंज होता है, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास की जगह एक कंजक्शन लगता है, उसके बाद चेंज होता है प्रोनाउन, ओके, और उसके बाद जो बाद में वर्ब्स एडवर्ब्स होंगे वो चेंज होते हैं अकॉर्डिंगली। फाइन, सो जो हमने अभी एग्जाम्पल पढ़ी उसके हिसाब से जो सेड था, said to that change in the told, inverted commas को दैट से हमने रिप्लेस किया, आई चेंज हुआ ही में, शैल गो चेंज हुआ वुड गो में, और टुडे चेंज हुआ दैट डे में। फाइन, अब हम पढ़ेंगे कि प्रोनाउंस को कैसे चेंज करते हैं। These are the set of pronouns, इन ये नॉमिनेटिव प्रोनाउंस है, पॉजिटिव प्रोनाउंस है, ऑब्जेक्टिव एंड रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस है। ओके, प्रोनाउंस को हम चेंज करते हैं अकॉर्डिंग टू अ रूल जिसको हम S O N सन रूल कहते हैं। फाइन, अभी सन रूल क्या है? S stands for subject, O stands for object and N stands for no change. Okay, subject object no change. Subject object no change का मतलब होता है subject object and no change. सबसे पहले फर्स्ट पर्सन, अगर प्रोनाउन में देखो प्रोनाउंस में हमारे पास first person, second person and third person होता है। सो आई होप आपको पता हो ये फर्स्ट पर्सन सेकेंड पर्सन क्या, फिर भी मैं आपको ब्रीफली रिकैप करवाती हूँ। First person is the speaker, जो बात कर रहा है वो है फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन में हमारे पास आई, मी, माई, आवर, ये सब फर्स्ट पर्सन प्रोनाउंस है, ठीक है। जो बात कर रहा है, मैं बात कर रही हूँ, so I am the first person pronoun. Okay, second person pronoun होता है, सॉरी, ओके, सेकंड पर्सन प्रोनाउन हमारे पास होता है जिससे मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, जिससे मैं आपसे बात कर रही हूँ, so you are the second person pronoun. उसमें हमारे पास यू, योर, ये सब आता है। फाइन। जब मैं आपसे बात कर रही हूँ, I am speaking, I am the first person, आपसे बात कर रही हूँ, so you are the second person. और जिसकी मैं बात कर रही हूँ, अगर मैं किसी और पर्सन की बात कर रही हूँ, that becomes the third person. Okay, उसमें ही, शी, दे, ओके, इस तरह के आते हैं। जो बात कर रहा है that is the first person, जिससे बात कर रहा है that is the second person, जिसके बारे में बात कर रहा है that is the third person. Okay, so अब आते हैं वापस अपने टॉपिक पे। फर्स्ट पर्सन जो होता है सब, वो उसको सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है, change to subject of the reporting verb, उसको रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट बन जाता है। सेकंड पर्सन को ऑब्जेक्ट बन जाता है रिपोर्टिंग वर्ब का। और अगर आपकी डायरेक्ट स्पीच में कोई थर्ड पर्सन का भी मेंशन है, कोई जिक्र है, तो वो चेंज नहीं होता, वो एज इट इज़ रहता है। इस पर हम आगे एग्जाम्पल्स देखेंगे, आपको अच्छे से समझ आएगा। देखिए पहला रूल क्या था, एस ओ एन में पहला S that is subject, first person pronoun, हम प्रोनाउंस की बात कर रहे हैं। ओके, जो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है वो चेंज होता है according to the subject of the reporting verb, ठीक है। जो रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब मैंने कहा था ये होता है यहाँ पे, ठीक है, जो उसका जो सब्जेक्ट होगा, इसका सब्जेक्ट ये होता है, इसी के अकॉर्डिंग अगर आपकी डायरेक्ट स्पीच में फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है वो चेंज होगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है she says I am in tenth class, she यहाँ पे सब्जेक्ट है इसका, सेज का, ठीक है, सेज रिपोर्टिंग वर्ब है, इसका सब्जेक्ट है शी, और आगे चल के डायरेक्ट में फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन यूज़ हुआ है। फाइन, जब भी आगे चल के फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन यूज़ हुआ होगा तब इसको चेंज करता है according to the subject of the reporting verb. That means इसको आएगा she says that, inverted commas हटा के दैट लगाया, आई की जगह वापस शी आएगा, she is in tenth class. अभी हम सिर्फ प्रोनाउंस पे फोकस कर रहे हैं, मैं आपको बाकी चीज़ें एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, सिर्फ प्रोनाउंस पे ध्यान दीजिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आई से। देखो यहाँ पे सब्जेक्ट है आई, ओके, तो I is the first person pronoun. अगर हम जाके डायरेक्ट स्पीच में देखिए वहाँ पे भी आई है, I is also first person pronoun. First person pronoun change होगा according to the subject of the reported verb, तो ये आई ही रहेगा। यहाँ पे आई है तो यहाँ पे भी आई रहेगा। यहाँ पे आई था तो शी में कन्वर्ट हुआ, यहाँ पे आई है, इधर भी आई है, तो ये बनेगा I say that I am an honest man. Okay, so ये आपको समझ आ गया होगा। ओके, नेक्स्ट रूल पे, next rule was O, object. अब ऑब्जेक्ट की बात करें, अगर सेकंड पर्सन भी मेंशन है, ओके, ये रूल तब होता है ना जब देखो सिर्फ फर्स्ट पर्सन की बात होती होगी तो पहला वाला रूल लगेगा। अब अगर सेकंड पर्सन भी है तो सेकंड वाला रूल लगेगा।
जो सेकेंड पर्सन प्रोनाउन होता है रिपोर्टेड स्पीच का, उसको चेंज करते हैं according to object of the reporting verb. Okay, देखो यहाँ पे say it is the reporting verb, she is object, me sorry subject, me is object. Okay, ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये वर्ब है, she says to me. Okay, उसके बाद ये हमारा स्टार्ट होता है ये सॉरी रिपोर्टिंग स्पीच। ओके, तो हम इसको according to the object change करते हैं, ठीक है। इसका ऑब्जेक्ट क्या है? ऑब्जेक्ट यहाँ पे मी है, me means first person pronoun. Okay, इसका मतलब जो हमारी डायरेक्ट स्पीच है, जो हमारी रिपोर्टेड स्पीच है, उसको, उसका जो सेकंड पर्सन प्रोनाउन है उसको हम अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट चेंज करेंगे। यानी you change होगा फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन में, क्योंकि this is the first person pronoun. That means यहाँ पे चेंज हुआ she tells me that you has been change to I. Okay, हमने यू को चेंज किया फर्स्ट पर्सन में, फर्स्ट पर्सन में यू को आई बन जाता है। ओके, दूसरी एग्जाम्पल देखते हैं। She सब्जेक्ट है, सेज वर्ब है, हर, हर ऑब्जेक्ट है, हर ऑब्जेक्ट है। ओके, उसके बाद यहाँ पे आता है, ठीक है, हर जो है ये थर्ड पर्सन प्रोनाउन है। ओके, जब हम हर कहते हैं ना तो ये थर्ड पर्सन प्रोनाउन है। तो इसका मतलब जो अब हमारी डायरेक्ट स्पीच जो है, जो रिपोर्टेड स्पीच है, उसमें जो सेकंड पर्सन प्रोनाउन होगा वो थर्ड में चेंज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट थर्ड में था। फाइन, तो you change हुआ शी में। क्यों चेंज हुआ शी में? यहाँ पे यू आई में क्यों चेंज हुआ? क्योंकि यहाँ ऑब्जेक्ट था फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन और यहाँ पे ऑब्जेक्ट था थर्ड पर्सन प्रोनाउन। ओके, और एक एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं, आई से टू देम। ओके, यहाँ पे फिर से देखते हैं, हमें ऑब्जेक्ट से मतलब है तो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट देम है। ओके, यहाँ पे ऑब्जेक्ट देम है, them is the third person, them हमारा जो है दैट इज थर्ड पर्सन। इसका मतलब अब जो हमारे पास रिपोर्टेड स्पीच है उसमें भी जो सेकंड पर्सन होगा उसको थर्ड पर्सन में कन्वर्ट करना है। क्यों? क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो थर्ड पर्सन में है। ओके, यू को, ओके, अब हम यू को थर्ड पर्सन में चेंज करेंगे। I tell them that you change हुआ दे में। फाइन, अब देखो, अब आप यहाँ पे बोलोगे ये ही या शी में क्यों नहीं चेंज हुआ, क्योंकि them is the plural. Okay, object plural में है, तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है कि ऑब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल है। अगर सिंगुलर है तो सिंगुलर में ही चेंज करोगे, और अगर प्लूरल है तो प्लूरल में ही चेंज करोगे, इसलिए you change हुआ दे में। ओके, This was the rule number second. इसमें हम ऑब्जेक्ट देखते हैं, पहले वाले में हम सब्जेक्ट देखते थे क्योंकि सिर्फ सब्जेक्ट होता था, ऑब्जेक्ट नहीं होता था। इस वाले में जब आपके पास सब्जेक्ट भी होगा ऑब्जेक्ट भी होगा तब आप ऑब्जेक्ट देखते हो। थर्ड वाला, अगर अब आपके पास थर्ड पर्सन है, ठीक है, third person of the reported speech, reported speech में कोई थर्ड पर्सन है, आप बिल्कुल भी चेंज नहीं करोगे, वो एज इट इज़ रहता है, ठीक है। He says, okay, he does not work, उसने कहा वो काम नहीं करता, ठीक है। देखो ये यहाँ पे ये और ये ही सेम नहीं है क्योंकि ये डायरेक्ट स्पीच है। अगर ये सेम होता ना तो यहाँ पे लिखा होता he says I does not, I, यहाँ पे ही की जगह आई लिखा होता, ओके, क्योंकि ये डायरेक्ट स्पीच है। वो कह रहा है he says he does not work hard, that means वो किसी और की बात कर रहा है, ठीक है। उसने कहा कि कोई और, ओके, ये वो वाला ही है और ये ही सेम नहीं है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। तो यहाँ पे किसी और की थर्ड पर्सन की बात हो रही है, ठीक है। तो जब भी थर्ड पर्सन की बात हो ये सेम रहता है। He says that he does not work hard. Everybody says they have spoken the truth, they यहाँ पे थर्ड पर्सन है, ठीक है। देखो यहाँ पे हमारे पास सब्जेक्ट एवरीबडी है, ठीक है, लेकिन अगर हम फिर उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच में जाते हैं हमारे पास थर्ड पर्सन आ जाता है। जब भी आपके पास रिपोर्टेड स्पीच में थर्ड पर्सन आ जाए वो चेंज नहीं होता, उसको एज इट इज़ रखो। Okay, so everybody says that they have spoken the truth. यहाँ तक हमने सीखा कि प्रोनाउंस को कैसे चेंज करते हैं। प्रोनाउंस को हम एस ओ एन रूल से चेंज करते हैं, यानी सबसे पहले देखते हैं सब्जेक्ट। ओके, रिपोर्टिंग जो सब्जेक्ट होगा उसी हिसाब से हम रिपोर्टेड स्पीच को चेंज करते हैं। अब अगर ऑब्जेक्ट भी है तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से रिपोर्टेड स्पीच को चेंज करते हैं। अगर ऑब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन है तो रिपोर्टेड स्पीच में भी फर्स्ट पर्सन ही रहेगा, अगर सिंगुलर है तो सिंगुलर ही रहेगा, प्लूरल है तो प्लूरल ही रहेगा। अब अगर ऑब्जेक्ट सेकंड पर्सन है तो रिपोर्टेड स्पीच भी हमारी सेकंड पर्सन में जाएगी, थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन में जाएगी। उसके बाद थर्ड होता था, अब अगर हमारे पास सब्जेक्ट है और रिपोर्टेड स्पीच वहीं से, हम रिपोर्टेड स्पीच की बात कर रहे हैं, ओके, वहीं से वो थर्ड पर्सन में है तो उसमें कोई चेंज नहीं होगी, इसको नो चेंज बोलता है। ओके, आगे चलते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि वर्ब्स या टेंसेस को कैसे चेंज करें। पहला रूल है, अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब फ्यूचर में या प्रेजेंट टेंस में है, ओके, रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है, यहाँ पे से, सैड वो सब लिखा होता है। अगर आपका वो प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब में कोई चेंज नहीं रहेगी, यानी जो इन्वर्टेड कॉमास में आपकी स्पीच होती है वो आपको एज इट इज़ लिखनी है, ठीक है। ना ही प्रेजेंट में चेंज होता है ना ही फ्यूचर में चेंज होता है, चेंज सिर्फ पास्ट में होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे the teacher says, says is the reported verb, says प्रेजेंट में है, ओके, सेज प्रेजेंट में है तो कुछ भी चेंज नहीं होगा, आप सिर्फ इन्वर्टेड कॉमास हटा के एक कंजक्शन लगाइए, done. The teacher says Gayatri performs on the stage. The teacher says that Gayatri performs on the stage. Okay, the teacher is saying, this is present continuous, तो प्रेजेंट में है, Gayatri performs on the stage, तो इसको जब चेंज करेंगे it will be the teacher is saying that Gayatri performs on the stage. करना क्या है, जब भी आपका रिपोर्टिंग वर्ब ये वाला प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो, सिर्फ आप इन्वर्टेड कॉमास हटा के कंजक्शन लगाइए, बाकी एज इट इज़ लिखिए। ओके, देखो ये यहाँ पे आप फ्यूचर है, the teacher will say Gayatri is performing on the stage, the teacher will say that Gayatri is performing on the stage, बाकी सारा एज इट इज़ रहता है। सो, सबसे पहले आप वर्ब को चेंज करने के लिए याद रखोगे कि अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है तो कोई चेंज नहीं होगा। स्पीच जो हमारे पास रिपोर्टिंग स्पीच होती है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, बस आप इन्वर्टेड कॉमास हटा दीजिए और उसकी जगह दैट लगाइए। चेंज होता है जब पास्ट की बात आए। ओके, सो अब अगर रिपोर्टिंग वर्ब आपका पास्ट में है, ओके, सो वहाँ पे चेंज होता है। रिपोर्टेड स्पीच आपकी सारी जो है वो भी आपको पास्ट में कर देनी है, उसमें उसको आपको चेंज करना है पास्ट में। बाकी प्रोनाउंस वोनाउंस चेंज होंगे, वो हमने पढ़ा कैसे होंगे, और जो बाकी वर्ब्स है उसमें या जितने भी टेंसेस है उसमें वो पास्ट में चेंज होंगे। एग्जाम्पल, द टीचर सेड, देखो सेड यहाँ पे पास्ट है तो इसका मतलब आगे जो स्पीच आने वाली है आपको उसको भी पास्ट में कन्वर्ट करना है। The teacher said I suffering from fever, the teacher said that she was suffering from fever. Okay, हमने I am को शी वॉज में कन्वर्ट किया। She said to me, said to told में चेंज होता है। I took the breakfast in the morning. देखो यहाँ पे, अ, सब्जेक्ट सेकंड पर्सन है, ओके, या सॉरी यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी है तो हम ऑब्जेक्ट लेंगे, ऑब्जेक्ट सेकंड पर्सन है तो इसका जो फर्स्ट पर्सन है वो भी सेकंड पर्सन में चेंज हो जाएगा। She told me that she had taken the breakfast in the morning. So it was she said to me, I took the breakfast in the morning. She said to change हो गया, told me that she had taken the breakfast in the morning. Okay, तो ये सारा हम पास्ट में चेंज कर देते हैं। अब आपको याद क्या रखना है, सिंपल प्रेजेंट चेंज होता है सिंपल पास्ट में। देखो आप अभी कहोगे मैम आपने कहा था कि प्रेजेंट चेंज ही नहीं होता, वो मैं रिपोर्टेड वर्ब की बात कर रही थी, ये यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच की बात कर रही है। ऑलरेडी आपका रिपोर्टेड वर्ब जो है वो पास्ट में है। ओके, अब आप रिपोर्टेड स्पीच को कैसे चेंज करोगे, उसमें जो जो सिंपल प्रेजेंट है उसको सिंपल पास्ट में चेंज कर दो, प्रेजेंट कंटिन्यूअस को पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज कर दो, प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट में चेंज कर दो, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस को पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज कर दो, सिंपल पास्ट को पास्ट परफेक्ट में चेंज कर दो, और अगर आपके पास पास्ट कंटिन्यूस है तो उसको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में चेंज कर दो। अब अगर फ्यूचर आपकी रिपोर्टेड स्पीच में फ्यूचर है, ओके, रिपोर्टेड वर्ब तो ऑलरेडी पास्ट में है, आपका रिपोर्टेड वर्ब ऑलरेडी पास्ट में है, तो रिपीट रिपोर्टेड स्पीच में अगर आपके पास फ्यूचर टेंस है तो विल या शैल चेंज होगा वुड में, कैन चेंज होगा कुड में, मे चेंज होगा माइट में। आप ये रूल्स एक बार लिख दो और उसके बाद इट नीड्स प्रैक्टिस, उसके बाद आप प्रैक्टिस करो। ये रूल्स एक बार आप अपनी नोटबुक पे लिख दो, आ, दो तीन बार इनको देख कर करो और उसके बाद आपको खुद से याद रह जाएंगे। सो थैंक यू, आज के लिए इतना ही। इसका सेकंड पार्ट अपलोड होगा क्योंकि अभी हमें इसमें और रूल्स पढ़ने हैं और एक्सेप्शंस पढ़नी है। That is the most important, क्योंकि अक्सर एग्ज़ाम में क्वेश्चंस एक्सेप्शन से ही आते हैं। सो एक्सेप्शंस को समझने के लिए पहले हमें रूल्स समझना ज़रूरी था। नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़े और रूल्स देखेंगे, एक्सेप्शंस देखेंगे और, अ, कुछ क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे ताकि होल्ड आ जाए हमें कि कैसे चेंज करता है। आपके लिए भी क्वेश्चंस होंगे, तो इसका पार्ट टू जल्दी अपलोड होगा। So thank you everyone, thank you for your love and support. कोई भी डाउट हो, कोई सजेशन हो मेरे लिए, तो आप मेरी Telegram channel at the rate of ask underscore Arshi पर आ सकते हैं और कमेंट कीजिएगा कोई सजेशन हो। और हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है Quant Study का, जहाँ पे क्विजेस होता है, आ, डिस्कशन भी होता है, तो डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दी हुई है, आप वहाँ पे भी आ सकते हैं। So thank you, good luck and bye.